चलिए सर, कुछ बच्चे, काफी बच्चे आज जो एनरोल हुए हैं ऑनलाइन कोर्सेज के अंदर, वो पुरानी वीडियो देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। कॉलेज के अंदर आपका रेगुलर का हो सकता है कि कुछ कॉलेजेस में वी के सिंघानिया बुक रेफर किया जा रहा है, कुछ कॉलेज में किया जा रहा है गिरीश आहूजा। आप बुक को बाय करिए, मैं प्रेफर कर रहा हूं गिरीश आहूजा को। और बेसिकली मेरा बुक का इतना ज़्यादा काम नहीं है, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा ऑलरेडी आपको डिस्प्ले पे दिखेगा। जो भी क्वेश्चन मैं करवाऊंगा वो एक तो आपको डिस्प्ले पे दिखने वाला है, और दूसरा सेकंड थिंग कि आपको जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन दिए जाएंगे ऑलरेडी पीडीएफ फॉर्मेट में आपको दे दिया जाएगा। बाकी मैं जो क्वेश्चन दूंगा ना वो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस मान के चलो कि गिरीश आहूजा के क्वेश्चन होंगे। बाकी आप बुक कोई भी ले लें, मेरे से पूछेंगे तो मैं गिरीश आहूजा को प्रेफर थोड़ा सा करूंगा, क्योंकि इसमें क्वेश्चन डिपेंडली अगर हम सिंघानिया और गिरीश आहूजा को देखें, दोनों बुक अपने आप में बेस्ट है, मैं ये नहीं कह रहा कौन सा अच्छा, बट सिंघानिया के अंदर थोड़े से टफ क्वेश्चंस हैं, उसके अंदर सीए के भी क्वेश्चंस हैं, उसके अंदर एडवांस लेवल के क्वेश्चन है, जो गिरीश आहूजा में थोड़े से वो क्वेश्चन है, ज्यादा से ज्यादा पेपर में गिरीश आहूजा से क्वेश्चन बन के आता है। पेपर हमेशा आसान आता है आपका, अगर आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो। अब बात करते हैं सर आगे कंटिन्यू। हमारा टॉपिक क्या था sir? Previous year assessment year. मैं क्या बताने जा रहा था एक बार फटाफट से हम उसको देखते हैं, जो बच्चे नए हैं उनको भी पता चल जाएगा और जो बच्चे पहले से हैं उनका थोड़ा सा रिवाइज हो जाएगा। मैंने बताया था सर, ध्यान से देखिएगा, एक ये साल है, इस साल का स्टार्टिंग मैं बोलूं अगर फॉर एग्जांपल एक चार दो हजार इक्कीस, और अगर मैं एंडिंग की बात करूं तो इकतीस तीन दो हजार बाईस। आप इस पूरे साल, पूरे ईयर के ड्यूरेशन में आप, ये हमारा एक साल है, आप इस पूरे साल के अंदर पैसे को अर्न करोगे। और इनफैक्ट मैं बात करूं तो लास्ट डे के, ये वाला साल पता है कब खत्म होता है? इकतीस तीन दो हजार बाईस खत्म हो जाएगा। कब? रात के बारह बजे, यानी ग्यारह उनसठ कह लो, बारह बजे, जब आपका न्यू ईयर स्टार्ट हो जाता है। लाइफ वाला न्यू ईयर नहीं, income tax का न्यू ईयर यहां से स्टार्ट होता है। हम तो एक जनवरी को मनाते हैं, सेम वैसे। तो सर यहां पे तो आपका मैंने बताया कि पॉसिबल नहीं है कि आप इतनी जल्दी सेकेंडों में पी एंड एल बना लो और नेट प्रॉफिट निकाल लो और नेट प्रॉफिट निकाल के सरकार को टैक्स दे दो, दैट इज नॉट पॉसिबल। तो सरकार ने क्या करा, गवर्नमेंट ने थोड़ा सा आपके लिए एक बेनिफिट दिया कि सर आपको हम थोड़े टाइम और देते हैं यहां पे, जो कि हमारा अगला साल स्टार्ट हो गया एक चार दो हजार बाईस और एंड हो जाएगा हमारा इकतीस तीन दो हजार इक्कीस, इकतीस तीन दो हजार इक्कीस। तो सर सॉरी तेईस, अब यहाँ से आपने जो पैसा यहाँ से यहाँ तक कमाया था, जो पैसा, उस पैसे को बोला गया कि आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिए। और कैलकुलेट करने के लिए भी ऐसा नहीं बहुत ज्यादा समय दिया गया, कैलकुलेट करने के लिए आपको सिर्फ तीस जु-, इकतीस जुलाई तक दिया गया है। आपको 31 जुलाई तक दिया गया है कि आप यहाँ से लेके यहाँ तक बैठ के कैलकुलेशन कर लीजिए। इस कैलकुलेशन को करके क्या कैलकुलेशन सर, नेट प्रॉफिट निकालिए ताकि आप क्या दे पाए, टैक्स। तो सिंपल सी बात है, जब आप इस वाले टैक्स को पेड करने जा रहे हैं तो आपने इनकम निकाला है, लेकिन ये वाला साल तो सर हमारा दूसरा साल है, इनकम हम इस साल भले निकाल रहे हैं लेकिन जो सारी कैलकुलेशन है वो इस साल की नहीं है, वो कौन से साल की है, प्रीवियस ईयर। इसका इसलिए नाम पड़ गया था क्या, प्रीवियस ईयर। और जिस साल हम कैलकुलेटर, कैलकुलेशन करते हैं इसको बोलते हैं हम असेसमेंट ईयर। असेसमेंट का मतलब ही डिक्शनरी में चेक करोगे तो मिलेगा कैलकुलेट करना, इसलिए इसका नाम क्या हो जाता है हमारा, असेसमेंट ईयर। अगर मैं बोलूं आपको असेसमेंट ईयर की टैक्स निकालिए तो आप 22 और 23 के इनकम को नहीं ढूंढेंगे, आप कौन सी इनकम को ढूंढना चालू करेंगे, इस इनकम को ढूंढना चालू करेंगे, जो कि हमने लास्ट क्लास में देखा था। मैंने ये भी बताया कि सर ये 12 महीने का होता है और 12 महीने से कम का भी हो सकता है। लॉजिकली अगर आपने बिजनेस यहां स्टार्ट किया है तो प्रीवियस ईयर इतना ही होगा, लेकिन असेसमेंट ईयर तो पूरा ही माना जाएगा। यहां तक सिंपल सी बात है। इसके कुछ एक्सेप्शन हैं सर। एक्सेप्शन क्या होते हैं, अपवाद। अपवाद का मतलब हमारा प्रीवियस ईयर ही कई बार असेसमेंट ईयर बन जाता है। कुछ एक्सेप्शन है, कौन-कौन से एक्सेप्शन है चलिए हम उसको देखेंगे आराम से और फिर आगे देखेंगे। कुछ बच्चों का कहना है कि सर व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह, कोई व्हाट्सएप ग्रुप नहीं है, जो एप्लीकेशन पे है वही ग्रुप रहेगा आपका, व्हाट्सएप ग्रुप कोई अलग से नहीं बनेगा यहाँ पे। तो मैं सारी चीजें डिटेल बता दूँगा, पहले ना हम थोड़ा पढ़ लेते हैं फिर सारे आपके क्वेश्चन का आंसर दे दूँगा। हाँ, वॉइस में दिक्कत आए, नेटवर्क में दिक्कत आए तो आप जरूर कमेंट में लिख देना, अगर क्लियरिटी में दिक्कत आए, ताकि मैं उसको फटाफट से रिजॉल्व कर पाऊँ। चलिए मेजरली देखा जाए यहां तक करने के बाद ये एक थ्योरी, बेसिकली थ्योरी क्या जो हमने अभी देखा था उसी को हम एक बार पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं। क्वेश्चन क्या है आपका, डिफाइन प्रीवियस ईयर। पहले आप प्रीवियस ईयर को डिफाइन करिए, एक तो ये पॉइंट पूछ रहा है। इसके बाद कहता है income tax charge on income of previous year during the assessment year. ठीक है, असेसमेंट में डू यू फुल्ली एग्री, क्या आप इससे एग्री करते हैं? स्टेटमेंट इज नॉट, और ये एग्जाम में देखिए एग्जाम वालों ने तो लाइन लगा दी इस क्वेश्चन का, 2010, 11, 12, 12, 13, 14, इतनी बार आ गया ये, जितनी बार एग्जाम में ये आ चुका है, तो आपके भी एग्जाम में आने की पूरी प्रोबेबिलिटी बनती है, ठीक है ना। तो जो भी क्वेश्चन मैं बताऊंगा आपको बता दूंगा, इतने एग्जाम में आए हुए हैं, इसके आगे मैंने इसके अंदर डाले नहीं, कोई फायदा नहीं, आपको इससे ही पता चल गया होगा कि कितना इंपॉर्टेंट है। थ्योरी में क्या बताया सर, प्रीवियस ईयर को डिफाइन करिए। प्रीवियस ईयर को डिफाइन क्या करा है इसने, previous year mean the financial year immediately preceding the assessment year. समझ में आई बात? असेसमेंट ईयर से जो जस्ट पहले होता है उसको प्रीवियस ईयर कहते हैं। देखो कितना सिंपल सा डेफिनेशन बताया। प्रीवियस ईयर क्या होता है, वो असेसमेंट ईयर से पहले आता है, उसी को आपको क्या करना है, थोड़ा सा अच्छे लैंग्वेज में लिख देना है। For example, in relation of assessment year 2019-20 immediate preceding financial year 18-19, और उसको समझाने की कोशिश कर रहा है, भाई तुम्हें समझ में नहीं आया अगर कि प्रीवियस ईयर वो होता है जो असेसमेंट ईयर से पहले आता है, तो अब बोल रहा है हम समझा देते हैं। मान लो अगला साल हमारा कौन से वाला है, 19-20, तो पिछला कौन सा होगा, समझे, इसी को प्रीवियस ईयर बोला जाएगा। तो देखो थ्योरी क्या होता है, थ्योरी के अंदर आपको समझ में आ जाएगा तो लिखने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बीइंग ये हमेशा स्टार्ट जो होगा फर्स्ट अप्रैल से होगा 2018 से और एंड हो जाएगा 31 मार्च 2000। Shall the previous year in other words the year in which the known previous year, जिस साल में हम इनकम को क्या करेंगे उसी को हम प्रीवियस ईयर बोलेंगे। मैं भी तो यही बोल रहा हूं इतने टाइम से, जिस साल में पैसे कमाए जाएंगे उसी को क्या बोलेंगे हम, प्रीवियस ईयर, ठीक है। अब कहता है कि previous year in case of new source of income, यानी कोई न्यूली बिजनेस स्टार्टेड है या न्यू सोर्स ऑफ इनकम है उसके लिए क्या होगा। कहता है sir in case of newly startup business and profession, जो भी सेटअप होगा हमारा बिजनेस जो चलाया जाएगा, प्रोफेशन, प्रोफेशन मतलब टीचर वगैरह के काम को प्रोफेशन में ले लेते हैं। New source of income during the financial year, जो भी हमारे फाइनेंशियल ईयर में स्टार्ट हुआ है फाइनेंशियल। अब एक चीज ध्यान रखना, जो हमारा फाइनेंशियल ईयर होता है ना और प्रीवियस ईयर बात एक ही होता है। देखो previous year is equal to financial year, ठीक है, यानी जो फाइनेंशियल ईयर है, जो आपने अकाउंट्स के अंदर जितने भी ईयर करे हैं ना, 31 मार्च, एज ऑन एज, या फिर आप जो भी लिखते थे वो सारा फाइनेंशियल ईयर लेते थे। आपको याद होगा कि आपने अकाउंट्स में अभी तक तो ये बात तो कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी कुछ होता है प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर, आपको जो साल दिया जाता था कर लिया जाता था। तो हमारा ये ध्यान रखना है कि अगर फाइनेंशियल ईयर बोले जाए तो प्रीवियस ईयर ही बोला जा रहा है, ठीक है। चलिए सर, यहां क्या कहता है, न्यूली इनकम जो स्टार्टअप बिजनेस होगा, the previous year shall be being date of आपका setting up the coming next Existence of new business profession, new source of income, year ended financial year. Suppose a new business setup दस तीन, मतलब मैं बताऊं इतनी सारी बातें कर रहा है ना, साधारण से शब्द में बताऊं तो भैया प्रीवियस ईयर एक अप्रैल को शुरू होता है, इकतीस मार्च को खत्म होता है, लेकिन कोई बिजनेस अभी नया स्टार्ट हुआ है, एक मार्च को स्टार्ट हुआ है, तो उसके लिए तो प्रीवियस ईयर एक मार्च से इकतीस मार्च सिर्फ तीस दिनों का ही बनेगा। वही बात कर रहा है कि अगर कोई न्यू बिजनेस स्टार्ट है दस तीन दो हजार उन्नीस में, तो प्रीवियस ईयर सेल भी दस तीन दो हजार उन्नीस और एंड हो जाएगा इकतीस तीन दो हजार उन्नीस। वही बात बता रहा है आपको। इवन दो असेसमेंट ईयर आपका 22 या इवन दो आपका जो ईयर होगा कंसिस्ट ओनली कितने होंगे, सिर्फ बाईस दिन है, लेकिन इसी को आप क्या बोलोगे, प्रीवियस ईयर। ऐसा नहीं कि ईयर लगाने का मतलब ये हो कि तीन सौ पैंसठ दिन ही हो, समझे बात? जिस साल के बीच में फॉल हो रहा है उसी को हम ईयर लगा देंगे, ठीक है। आगे कहता है it mean there will be the uniform previous year all the SSC. अब एक वर्ड आ गया सर एसएससी, हम इसको समझेंगे एसएससी को, इस पे स्टार लगा देते हैं, आज हम यही समझने वाले हैं। For all source of income, कुछ इसके एक्सेप्शन है जो मैं बताने वाला हूं। सर एक्सेप्शन क्या है ये देखिएगा। देखो अभी तक जितना भी देखोगे ना तो मैं पढ़ के सिर्फ तसल्ली के लिए आपके बता रहा हूं, लेकिन मैंने तो बहुत वही समझाया है कि सर प्रीवियस ईयर वो होता है जिस साल इनकम कमाया जाता है। प्रीवियस ईयर आपका बारह महीने का हो सकता है और बारह महीने से कम भी हो सकता है। मोटा मोटी यही बात है, वहां से यहां तक इसने बोला है। सर चलिए आते हैं, देखते हैं एक्सेप्शन। एक्सेप्शन मेन है इसके अंदर। एक्सेप्शन का मतलब क्या है देखिए, ये पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, जो पूछा भी गया है। Normally income earn during the previous year, it's charge tax during the assessment year. यही तो मैं समझा रहा हूं। नॉर्मली इनकम कब कमाया जाता है, प्रीवियस ईयर में, लेकिन चार्ज कब किया जाता है सर, असेसमेंट ईयर में करता है। However there is certain exception to the rule, इस रूल का कुछ एक्सेप्शन है। The following cases of the liable to SSC tax in the same year in which income is earn. Exception का मतलब बता रहा हूं कि कुछ केसेस में हमारे प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर दोनों क्या माने जाते हैं, सेम माने जाते हैं। क्या क्या एक्सेप्शन है सर, मैं सिर्फ हेडिंग हेडिंग समझाऊंगा, नोट्स डाल दूंगा, आप पढ़ लेंगे, क्योंकि मैं पढ़ के क्या करूंगा, वो तो वो हो गया किताब पढ़ने वाली बात हो गई। आपने, मैंने जो पहले समझा है आपने देख लिया कि जो मैं बता रहा हूं वही चीजें लिखी है, आपको पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगी। कहता है income of shipping business non residence. Sir ये एक वर्ड आ गया नॉन रेजिडेंस, स्टार लगा दिया, मैं समझाऊंगा। नॉन रेजिडेंस होता है जो कि शिप का बिजनेस है, मान लेते हैं यूएसए से माल आया, वो यूएसए का शिप बिजनेस, शिप बिजनेस आप जानते हो जिसे कार्गो वगैरह बोलते हैं।
यूएसए से माल आया, अगर ऐसा कोई बिजनेस है जो यूएसए से चल के आया है और इंडिया में आएगा, ऐसा ही होगा ना, यूएसए से चल के आया, इंडिया में माल उतारा, तो इंडिया से क्या लेगा, किराया लेगा, कमाया कहाँ से, इंडिया से, फिर वो यूएसए चला जाएगा, फिर कभी आएगा क्या वो वापस यूएसए से? सर नहीं आएगा, हो सकता आ जाए, हो सकता है ना आए। तो उससे बोलते हैं भाई रुक जा, पहले तो income tax भर और फिर जाएगा। अगर वो शिप वाला बोलता है कि सर मैंने income tax पढ़ा है कि income earn in previous year taxable in assessment year, मैं नेक्स्ट ईयर आके दूंगा, तो उसके लिए ये एक्सेप्शन बना दिया गया कि सर आपके लिए नहीं है वो वाली बात, आप चले गए तो हम आप फोन लगाते रहेंगे, लेकिन आप वापस, तो आपको किराया मिला ना, पैसे कमाए ना, जितने पैसे कमाए चुपचाप उस पर टैक्स भर दीजिए, आपके लिए कोई असेसमेंट ईयर असेसमेंट ईयर नहीं है। तो ये किसका था, इनकम अर्न। दूसरा कौन सा केस है सर? दूसरा कहता है आप income of person mean leaving permanent India, जो इंडिया से परमानेंटली छोड़ के जा रहा है। अब कोई भी व्यक्ति इंडिया से छोड़ के जा रहा होगा परमानेंटली, परमानेंटली का मतलब समझते हो कि भाई अब नहीं आएगा वापस। अब कैसे पता चलता है कि सर परमानेंटली, जो उनका इस, आ, पासपोर्ट होता है ना, पासपोर्ट पे लगता है वीजा। जब वीजा लगता है तो वीजा लगाते टाइम पे घूमने के लिए जा रहे हो उसका अलग वीजा होता है, नौकरी के लिए जा रहे हो उसका अलग वीजा लगता है, आप परमानेंटली छोड़ के जा रहे हो उसका अलग वीजा होगा, सब चीजों का अलग है। तो आप जब तक फ्लाइट पे नहीं बैठ सकते जब तक आप क्या नहीं दिखाओगे उसको, पासपोर्ट। तो ऐसे सिचुएशन में जब इंडिया से आप परमानेंटली जाओगे तो वहां पे आप कभी एयरपोर्ट पे जाओगे या कहीं भी जाओ, इंडिया से जब बाहर बॉर्डर पे जाओगे ना, वहां पे सी I S F, ये क्या है हमारा एक मान लो आर्मी का ही एक पार्ट है, प्रॉपर आर्मी नहीं है लेकिन आर्मी का ही पार्ट है, जो कि चेकिंग वगैरह करते हैं। वो सबसे पहले बोलेंगे आधार कार्ड लाओ, पासपोर्ट लाओ, सारी चीजें लाएंगे। पासपोर्ट, अरे तुम परमानेंटली बाहर से जा रहे हो इंडिया छोड़ के, तो फिर तो तुम वापस आओगे नहीं। उसने बोला बिल्कुल नहीं आऊंगा। बोला कितने दिन बाद जा रहे हो? बोल रहा है कि छह महीने रह लिए इंडिया में, अब हम जा रहे हैं परमानेंटली। बोला छह महीने में पैसे वैसे कमाए? उसने बोला जी नहीं कमाए। बोला जाओ इनकम टैक्स ऑफिसर से लिखवा के लाओ, क्योंकि हर कोई तो ये बोलेगा कुछ नहीं कमाया। उसे बोला जाएगा जाओ इनकम टैक्स ऑफिसर से लिखवा के लाओ तब आपको फ्लाइट में बैठने देंगे। वो बोलता है अगर के सर मेरी फ्लाइट छूट जाएगी, कोई बात नहीं दोबारा टिकट बनवा लेना। यानी जब वो आएगा वो बोलेगा, अगर वो ये बोलता है मान लो उस सी I S F वाले से कि सर जो लॉ कहता है कि असेसमेंट ईयर में देना है तो मैं नेक्स्ट ईयर आके दे दूंगा, तो सी I S F वाला बोल सकता है जी एक्सेप्शन केस भी पढ़ लेते थोड़ा ठीक से कि आपको अगली बार आने के लिए नहीं दिया जाएगा चांस, आपको अभी भरना होगा टैक्स। क्यों है भाई, लॉजिकली भी देख लो, सोच लो, क्योंकि ये वापस नहीं आएगा, इंडिया का नुकसान हो जाएगा टैक्स का।
अगला पॉइंट है income of AOP BOI artificial judicial person formed a particular event. मैं इसके इतने बड़े नाम जो दे रखे हैं ना, ये नाम अभी हम समझेंगे। सबसे पहले हम समझ लेते हैं इवेंट का क्या कह रहा है। कुछ ऐसे बिजनेस होते हैं जो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होते हैं, जैसे मान लेते हैं जन्माष्टमी, अभी अभी जन्माष्टमी गया है, जन्माष्टमी कहीं ऑर्गेनाइज हो रहा है, वहां पे मेले में सभी ने लगाया, क्या लगाया अपना स्टॉल, पैसा कमाया, फिर कब आएगा वो, अगले जन्माष्टमी में, तो उसका क्या हो गया, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बिजनेस हो गया। या फिर आप देखोगे ना तो ट्रेड फेयर वगैरह लगते हैं, ट्रेड फेयर तो एवरी ईयर आता है, लेकिन उसके साथ एक आता है ऑटो एक्सपो। ऑटो एक्सपो में मोटर कार से रिलेटेड बातें बताई जाती है, वो तीन साल बाद आता है, हर साल नहीं आता। कुछ ऐसे हमारे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो कि अब आप मान के चलो आ, जैसे वर्ल्ड कप हो गया, वर्ल्ड कप हर साल थोड़ी आएगा, किसी ने वर्ल्ड कप के ड्यूरेशन के लिए ही अपना स्टॉल लगाया, पैसा कमाया, अब बोलेगा असेसमेंट ईयर, तो उसके लिए ऐसा नहीं है, उसे इसी टाइम पे टैक्स देना पड़ेगा। यानी सिंपल सी बात करें ना, और बहुत आसान से बात, भाई आपका बिजनेस बना है थोड़े दिनों के लिए, आपके लिए कोई असेसमेंट ईयर वाला पंगा नहीं है। असेसमेंट ईयर वाला उसी बिजनेसमैन के लिए जो लंबे समय तक काम करने वाला है। ठीक है, आगे चलते हैं सर, अभी करेंगे, अभी करेंगे, मैंने कहा अभी इसकी बात नहीं कर रहे। एक आगे क्या बोलता है sir, income of person likely transfer of property avoid tax. कुछ ऐसे पर्सन है, ये अभी इंसर्ट किया गया है, income of person likely to transfer of property avoid tax. कुछ व्यक्ति ऐसे करते हैं कि इनकम ना अपना किसी और के नाम कर देते हैं। आज समझ में आ जाएगा, चलो इसको भी मैं स्टार बना देता हूं, क्योंकि मैं ना इसलिए सारी थ्योरी नहीं करवा सकता, क्योंकि जब मैं सारे बेसिक कॉन्सेप्ट बता दूंगा ना, फिर आपको थ्योरी बहुत जल्दी समझ में आएगा। इसको भी अभी देखना, अभी मैं दोबारा वापस आऊंगा। इनकम ऑफ क्या कहता है, डिसकंटिन्यू। आपने बिजनेस स्टार्ट किया, बिजनेस चला नहीं, स्टार्टअप था, कुछ भी था, बंद कर दिया, अब बिजनेस आप कभी करोगे नहीं, डिसकंटिन्यू मतलब बिजनेस को बंद कर दिया। तो इस बिजनेसमैन को भी गवर्नमेंट बोलेगा आप टैक्स दीजिए। अगर ये बिजनेसमैन बोलता है कि हम असेसमेंट ईयर में कैलकुलेट करेंगे, बोलेंगे भाई तेरे लिए क्या असेसमेंट ईयर, तेरा तो बिजनेस ही बंद हो गया, निकाल बैठ के टैक्स। तूने बिजनेस स्टार्ट किया था एक अप्रैल को और तूने जुलाई में बंद ही कर दिया, तो जुलाई से लेकर मार्च तक क्या तू टैक्स कैलकुलेट नहीं कर सकता? बना ले अपना बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में ऐसे भी तेरा क्या होने वाला है, जल्दी से बैलेंस शीट पी एंड एल बना और अभी टैक्स दे, तेरे लिए कोई असेसमेंट ईयर नहीं है। तो ये हाईली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आएगा। अब यहां पे हम आगे चलते हैं, to be continue. Voice clear है एक बार चेक कर लीजिए, तो हम आगे चलते हैं।